मजहब और जमीन की जंग से सना इतिहास। पढ़ें इजराइल फिलिस्तीन की अदावत की पूरी कहानी। इजराइल और फिलिस्तीन के बीच जंग छिड़ गई है। फिलिस्तीन ने जहां इजराइल पर 5000 रॉकेट दागे, तो इसके जवाब में इजरायली सेना ने गाजा पट्टी में हमास के खिलाफ ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड्स शुरू कर दिया है। फिजाओं में बारूद की गंध और सायरन की आवाजें सुनाई दे रही हैं। हालांकि दोनों देशों की बीच अदावत का पुराना इतिहास है। फिलिस्तीन और इजराइल एक बार फिर आमने सामने हैं। शनिवार सुबह फिलिस्तीनी आतंकियों ने इजराइल पर करीब 5000 रॉकेट दागे हैं। रॉकेट हमलों के बाद चारों तरफ तबाही का मंजर है। इस हमले के बाद इजरायली सेना ने कहा कि वह गाजा पट्टी में हमला कर रही है, क्योंकि हमास आतंकवादी समूह ने इजराइल के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया है।
इस घोषणा के बाद यरूशलेम में सायरन बज रहे हैं। सेना का कहना है कि इजरायल के कई क्षेत्रों में आतंकवादियों ने घुसपैठ की है। साथ ही इजरायल ने अपने नागरिकों को घर के अंदर रहने की सलाह दी है। हालांकि इजरायल और फिलिस्तीन के बीच दशकों से विवाद चल रहा है। इजरायल और फिलिस्तीन के बीच की जंग दोनों ओर से ही आक्रामक अंदाज में लड़ी जाती है। अगर एक तरफ से एक मिसाइल दागी जाती है तो दूसरी ओर से उससे कई गुना अधिक मिसाइलें दागकर जवाब दिया जाता है। इजरायल एक यहूदी देश है, जबकि फिलिस्तीन मुस्लिम बहुल देश है। इस पर हमास शासन करता है। यह जंग इजरायल की स्थापना के पहले से ही जारी है। फिलिस्तीन और कई मुस्लिम देश इजरायल को यहूदी राज्य के रूप में मानने से इनकार करते हैं। वहीं इजरायल और फिलिस्तीन दोनों ही देश यरूशलेम को अपनी राजधानी मानते हैं। इन दोनों देशों के बीच सदियों से गाजा और यरूशलेम पर कब्जे की लड़ाई जारी है। भले ही दुश्मनी की तलवारें इस्लामिक उदय के साथ खींच गई हों, लेकिन असली विवाद तब शुरू हुआ जब ऑटोमन साम्राज्य खत्म हो रहा था। पहला वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद ऑटोमन साम्राज्य की हार हो चुकी थी। वहीं इतिहासकारों का कहना है कि पहले विश्व युद्ध के बाद मिडिल ईस्ट की पूरी तस्वीर बदल गई। युद्ध के बाद लोगों में राष्ट्रवाद की एक भावना पनपने लगी। विश्व युद्ध के बाद ये पूरा इलाका ब्रिटेन के हिस्से में आ गया। लेकिन जब यहूदियों ने स्वतंत्र देश की मांग की तो जोरों की मांग ये भी उठी कि यरूशलेम में यहूदियों के लिए एक जगह का निर्माण किया जाए जिसे यहूदी सिर्फ अपना ही घर कहें। यरूशलेम इजरायलियों और फिलिस्तीनियों का पवित्र
शहर है। यरूशलेम इजराइल अरब तनाव में सबसे विवादित मुद्दा भी रहा है। ये शहर इस्लाम, यहूदी और ईसाई धर्मों में बेहद अहम स्थान रखता है। पैगंबर इब्राहिम को अपने इतिहास से जोड़ने वाले ये तीनों ही धर्म यरूशलेम को अपना पवित्र स्थान मानते हैं। यही वजह है कि सदियों से मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों के दिल में इस शहर का नाम बसता रहा है। यहूदियों और अरबों के बीच बंटी जमीन दूसरे विश्व युद्ध के बाद संयुक्त राष्ट्र ने एक प्रस्ताव लाकर दोनों ही देशों को अलग किया, जिसके बाद इजरायल पहली बार दुनिया के वजूद में आया।
सन 1947 में संयुक्त राष्ट्र ने एक प्रस्ताव पारित किया, जिसका मूल रूप बंटवारे को लेकर था। ब्रिटिश राज वाले इस इलाके को टू भागों में बांट दिया गया। इसमें एक अरब इलाका और दूसरा यहूदियों का इलाका माना गया। जहां यहूदियों की संख्या ज्यादा है, उन्हें इसराइल दिया जाएगा। वहीं जहां अरब बहुसंख्यक हैं, उन्हें फिलिस्तीन दिया जाएगा। तीसरा था यरूशलेम। इसे लेकर काफ़ी मतभेद थे। यहाँ आधी आबादी यहूदी थी और आधी आबादी मुस्लिम। संयुक्त राष्ट्र संघ ने कहा कि इस क्षेत्र पर अंतर्राष्ट्रीय नियंत्रण लागू होगा। कब हुआ इजरायल का जन्म? 14 मई 1948 को संयुक्त राष्ट्र और दुनिया की नज़र में पहली बार इजरायल का जन्म हुआ। इसी दिन इतिहास की पहली अरब और इजरायली लड़ाई भी शुरू हो गई। ये लड़ाई करीब एक साल बाद 1949 में ख़त्म हो गई। इसमें इजरायल की जीत हुई थी और करीब साढ़े सात लाख फिलिस्तीनियों को अपना इलाका छोड़ना पड़ा। अंत में ब्रिटिश राज वाला ये पूरा हिस्सा तीन भागों में बंट गया, जिसे इजरायल, West Bank और गाजा पट्टी का नाम दिया गया। दोनों देशों के बीच जमीन की जंग। साल 1948 में इजरायल के गठन के बाद से ही दोनों देशों में कटुता और भी बढ़ गई थी। इस जंग के करीब डेढ़ दशक के बाद एक ऐसा मौका आया जब इजरायल और पड़ोसी देशों में भयंकर युद्ध हुआ। ये जंग सिक्स दिनों तक चली थी। जीत इजरायल की हुई। 1948 की जंग में अरब देशों ने इजरायल से ज़मीन का कुछ टुकड़ा छीन लिया था। इजरायल बदले की ताक में था, लेकिन उसे मौका मिला 1966 और 1967 की जंग में। इस जंग में इजरायल का मुकाबला तो सीरिया से था, लेकिन सीरिया के साथ मिस्र, जॉर्डन, इराक और लेबनान भी शामिल थे। ये जंग सिक्स दिन चली और इजरायल ने फाइव देशों को मात दे दी। ज़मीन की इस जंग के अंत में इजरायल ने एक बार फिर गाजा पट्टी और West Bank पर अपना कब्जा वापस ले लिया, जिसे फिलिस्तीन अपना हिस्सा बताता आया है। इजरायल ने इस हिस्से पर अपना कब्जा किया और यहूदियों को इस जगह बसाना शुरू कर दिया। क्या है Al Aqsa Masjid विवाद? इजरायल के यरूशलेम को इस्लाम, यहूदी और ईसाई तीनों धर्म में पवित्र जगह माना गया है। यहाँ स्थित Al Aqsa Masjid को मक्का मदीना के बाद इस्लाम में तीसरा सबसे पवित्र स्थल माना जाता है, तो वहीं यहूदी भी इसे सबसे पवित्र स्थल मानते हैं। 35 एकड़ परिसर में बनी मस्जिद अल अक्सा को मुस्लिम अल हरम अल शरीफ भी कहते हैं। यहूदी इसे टेम्पल टाउन कहते हैं। वहीं ईसाइयों का मानना है कि यह वही जगह है जहां ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया और यहीं वे अवतरित हुए। यहाँ church the church of the Holy Sepulchre है। ईसा मसीह का मकबरा इसी के भीतर है। यहूदियों के लिए सबसे पवित्र स्थल डोम ऑन द रॉक इसी जगह स्थित है, लेकिन पैगंबर मोहम्मद से जुड़े होने के कारण डोम ऑन ऑफ द रॉक में मुसलमान भी आस्था रखते हैं। इस जगह को लेकर वर्षों से यहूदियों और फिलिस्तीनियों के बीच विवाद है।